Hello friends, myself S K Sharma. आप देख रहे हैं YouTube channel learn to do coding, जिसमें मैं आपको C लैंग्वेज सिखा रहा हूं और आज है program number eight, roots of a quadratic equation. Quadratic equation के रूट्स कैसे फाइंड आउट करते हैं उससे रिलेटेड ये प्रोग्राम है। तो आज हम ये वाला प्रोग्राम सीखेंगे जिसमें हम इफ़ एल्स स्टेटमेंट यूज़ करेंगे। प्रोग्राम को शुरू करने से पहले मेरे आपसे रिक्वेस्ट है कि यदि अभी तक आपने learn to do coding channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें, ताकि आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए प्रोग्राम शुरू करते हैं। सबसे पहले टास्क को सही तरह से समझ लेते हैं। The standard form of quadratic equation is given by a x square plus b x plus c is equal to zero. यह आपने मैथ्स में पढ़ा होगा, where d is equal to b square minus four a c is known as discriminant. यानी जो डी की वैल्यू है b square minus four a c, उसे हम डिस्क्रिमिनेंट बोलते हैं, which determines the nature of the roots of the equation accordingly. यानी क्या नेचर है रूट्स का वो हम डी की वैल्यू से फाइंड आउट कर सकते हैं। जैसे if d is greater than equal to zero, अगर जीरो या पॉजिटिव है तो रूट्स रियल होंगे, and d less than zero है तो रूट्स इमेजिनरी होंगे। तो write a program to determine the roots of a quadratic equation if d greater than equal to zero. यानी रूट हमें तभी फाइंड आउट करने हैं जब वो पॉजिटिव हो या zero. Taking A B C as input, otherwise print roots are imaginary. A B C को इनपुट करेंगे और अगर डी की वैल्यू जीरो से स्मॉलर है यानी नेगेटिव है तो हमें एक मैसेज डिस्प्ले करना है रूट्स आर इमेजिनरी, कोई कैलकुलेशन नहीं करनी है। तो आई थिंक आपको ये टास्क समझ में आ गया होगा। चलिए इसका प्रोग्राम देखते हैं। इस प्रोग्राम को मैं टर्बो सी पर ले चलता हूँ ताकि आपके समझने में आसानी हो जाए। तो देखिए ये प्रोग्राम आ गया। सबसे ऊपर हमने एस टी डी आई ओ और मैथ दो हेडर फाइल इंपोर्ट, इंक्लूड की हैं, क्योंकि हम यहाँ पर एक मैथमेटिकल फंक्शन भी यूज़ करने वाले हैं। तो यहाँ पर हमने वेरिएबल लिए हैं ए बी सी इनपुट करने के लिए, डी डिस्क्रिमिनेंट के लिए, और रूट्स कैलकुलेट करने के लिए दो वेरिएबल लिए हैं R one and R two. तो printf, printf में हम एक मैसेज लिख रहे हैं for quadratic equation enter value for a, a की वैल्यू इनपुट की। इसके लिए हमने scanf फंक्शन यूज़ कर लिया। scanf फंक्शन यूज़ करने के बाद हमने enter value of for B, B की वैल्यू इनपुट करी, उसके लिए अलग scanf फंक्शन यूज़ किया। ऐसे ही हमने सी के लिए अलग scanf फंक्शन यूज़ किया है। यहाँ पर तीन scanf फंक्शन और तीन printf फंक्शन यूज़ किया है हमने इनपुट करने के लिए। आप चाहें तो एक ही scanf में भी ये कर सकते हैं। पहले मैंने प्रोग्राम नंबर सेवन कराया था आपको, उसमें एक ही scanf फंक्शन में एक से ज़्यादा वैल्यूज़ इनपुट करके दिखाई थी। चाहे तो आप वो प्रोग्राम देख सकते हैं, ट्रायंगल से रिलेटेड वो प्रोग्राम है, और अगर अभी तक वो प्रोग्राम आपने नहीं देखा है तो उसका लिंक मैं नोटिफिकेशन में दे दूंगा, वहाँ से क्लिक करके आप देख सकते हैं। सॉरी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, सॉरी। तो देखिए डिस्क्रिमिनेंट हम यहाँ कैलकुलेट कर रहे हैं B square minus four A C, हमने कैलकुलेट कर लिया, इसकी जो भी वैल्यू है वो डी में आ जाएगी। उसके बाद हम डी को चेक कर रहे हैं, if D less than zero, यानी कि अगर वो नेगेटिव है तो सिंपली हमें प्रिंट करना था रूट्स आर इमेजिनरी, ये प्रिंट हो जाएगा और प्रोग्राम एंड हो जाएगा। लेकिन अगर ये कंडीशन फॉल्स हो जाती है, इसका मतलब डी की वैल्यू जीरो या पॉजिटिव है, तो वो एल्स पे आएगा। अब एल्स में एक से ज़्यादा स्टेटमेंट है, इस वजह से हमने यहाँ पर कंपाउंड स्टेटमेंट बनाया with the help of braces. तो इसके अंदर हमने आर वन और आर टू वैल्यूज़ कैलकुलेट की हैं। तो यहाँ पर R one is equal to minus B plus S Q R T D, यानी डिस्क्रिमिनेंट का हमें स्क्वायर रूट लेना होता है, तो उसके लिए हमने एक मैथ डॉट एच का फंक्शन यूज़ किया है जिसका नाम है एस क्यू आर टी, जो स्क्वायर रूट कैलकुलेट करेगा, और डिवाइड में टू इंटू ए। तो ये फॉर्मूला होता है, सेम फॉर्मूला रूट्स टू के लिए भी होता है, बस यहाँ प्लस की जगह माइनस हो जाता है। तो आई थिंक ये आपको समझ में आ रहा होगा। और यहाँ पर हमने दोनों रूट्स को प्रिंट कर दिया, roots are percent F and percent F, R one comma R two, तो दोनों की वैल्यू यहाँ पर प्रिंट हो जाएगी। तो चलिए प्रोग्राम रन करके देख लेते हैं। जैसे कि हमने ए की वैल्यू थ्री दी, बी की टू दी और सी की नाइन दे दी। यहाँ पर एक्चुअली बी की वैल्यू काफ़ी छोटी ले ली मैंने, टू ले लिया है। तो टू लेने से क्या हुआ, बी स्क्वायर यानी टू इंटू टू फोर आ गया, और इधर four into three into nine, काफ़ी बड़ी वैल्यू आ गई, यानी नेगेटिव नंबर आ गया, और नेगेटिव नंबर की वजह से प्रिंट हो गया रूट्स आर इमेजिनरी। तो चलिए अब हम कुछ इस तरह की वैल्यू लेते हैं, जैसे थ्री, नाइन और टू। बी की वैल्यू नाइन ले लिए, तो यहाँ पर भी रूट्स इमेजिनरी आ रहा है। यहाँ पे देखिए बी स्क्वायर यानी नाइन नाइन जा एटी वन और फोर इंटू थ्री, फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर, यानी कि एक पॉजिटिव नंबर आ रहा है, लेकिन ये रूट्स आर इमेजिनरी दिखा रहा है यहाँ पे। तो इसको जो है देखते हैं प्रोग्राम में कहाँ पे प्रॉब्लम है। इस तरह की प्रॉब्लम अगर आती है तो इसे समझ लेते हैं कि ऐसी प्रॉब्लम्स क्यों आती है। तो देखिए प्रॉब्लम मुझे मिल गई, मैंने क्या गलती की है वो समझ में आ गया है। यहाँ पर जो वेरिएबल लिए हैं मैं हमने वो फ्लोट टाइप के लिए हैं, जबकि यहाँ पर फॉर्मेट स्पेसिफायर गलती से परसेंट डी लिया है। तो जब भी देखिए डाटा मतलब डेटा से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम होगी तो फॉर्मेट स्पेसिफायर या कन्वर्जन करेक्टर जो है उन्हें एक बार चेक कर लेना चाहिए। अगर डेटा कुछ का कुछ आ रहा है तो वो हमें पता लग जाता है। तो चलिए अब फिर से रन करते हैं। गलती से स्टार लग गया तब इस तरह की प्रॉब्लम आती है। डेटा इनपुट करते वक्त थोड़ी सी हमें सावधानी बरतनी चाहिए, या फिर यूज़र अगर गलत डेटा देता है तो उसको चेक करने का वैलिडेशन चेक हमें प्रोग्राम में लगाने चाहिए, उससे पता लग जाता है। तो देखिए मैंने नाइन बी की वैल्यू काफ़ी बड़ी ले लिया नाइन, और उस वजह से डी में एक पॉजिटिव नंबर आ रहा होगा और इसी वजह से रूट्स कैलकुलेट होकर प्रिंट हो रहे हैं। तो ये दो रूट्स आ रहे हैं, minus zero point two four one और ऐसे ही minus two point seven five eight. तो इस तरह से अलग अलग तरह का डेटा देकर आप चेक कर सकते हैं कि क्या क्या रूट्स आएंगे या इमेजिनरी वाला मैसेज आएगा, वो आप देख सकते हैं।
तो आई थिंक आपको ये प्रोग्राम समझ में आ गया होगा। और एरर्स को कैसे दूर किया जाता है, जैसे परसेंट डी परसेंट एफ, इनका बहुत ध्यान रखना चाहिए। ये फॉर्मेट स्पेसिफायर्स हैं, डेटा टाइप के अकॉर्डिंग ही इन्हें यूज़ किया जाता है। तो अगर फॉर्मेट स्पेसिफायर के बारे में आपको नहीं पता है तो मैंने scanf and printf function नाम से एक वीडियो बना रखा है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, उसे क्लिक करके आप वो देख सकते हैं और समझ सकते हैं। तो आई होप आपको ये प्रोग्राम समझ में आ गया होगा। तो चलिए हम वापस अपनी स्लाइड पे चलते हैं। तो इस प्रोग्राम में बस इतना ही था। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसे एक लाइक कर दीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए। आगे और इंटरेस्टिंग प्रोग्राम के साथ मैं आपसे मिलूंगा और नई नई वीडियोस डालता रहूँगा, आप नोटिफिकेशन में चेक कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू।